कि हालो गाईज वन से वेलकम बेक्ट और जैनल जुपिटर क्लास तो आप से जहाए ख़िए कि हम आज से करने वाले हें हम सिरफ मसी क्यों करेंगे तो बहुत सारे बिच्चे आप पर परेशान हो गए सबसे पहले आपको मैं बता दूंगे कल हमारा संडे को हमारा एक टेस्ट हुआ था हमारी जो एप्लिकेशन है ज्यूपिटर क्लासिस के नाम से तेस्ट हुआ था ठीक है तीन से क्वेश्न के मैंने आपके अपके टेस्ट टेस्ट था तो आप मुझे तीनी का स्कोर बोड आप हमारे वहां पर भी शेर कीजेगा और इस वीडियो के आप को मुझे बताइगा किपने मांक संपों कुन से कूष में आए है अगर जिसने वह टेस्स नहीं दी तो अभी भी बैस्ट ओपन आप जाकर टेस्स नहीं सकते शुरूर करने वाले हैं हां तो आज की आपको वीडियो मिलने वाली है दस बजे हमारी चारवाजे बनेरे सुकेसे हमारे सबस्केस करें है यृण को रहा कुछ पर सुन बीन का सब्सक्राइट है ने जन्यज़ार का еся कर आता हूं जैसे कि आज मुझे देखने को मिला कि आपने अच्छा जो है यहां पर 2000 से ज़्यादा बच्चों ने हमारा क्रंटापेर का वीडियो देखा है अच्छा रेस्पांस देखने को मिलेगा तो मुझे भी खुशी होती है कि मैं आपके ज़्यादा वीडियो लेकर आहूं तो शुरू करते हैं आज की वीडियो द्यादा हम देर नहीं करेंगे जिसने अब यह तक हमारा Android अप्लिकेशन नहीं किया उसे जाकर डॉनलोड कर हैं इनफोड दिवाइस जानते हैं कि हमारे वीडिवेशन को प्रस देखने के लिए त्टे लेकर रहां फिरह मारे कोई चीज इंपॉसिबल नहीं नॉटिंग इंपॉसिबल ठीक है कि अगर आपने अपने स्लेबस को पकड़ लिया है इट मींस जो आपका इसको इंपॉसिबल नहीं कहेंगे इस पॉसिबल आपके अंदर पैशन होना चाहिए अगर आपके अंदर पैशन है किसी भी चीज को करने के लिए तो आप कुछ चीज को ना करके आगे निकल जाएंगे तो बढ़ते हैं देख़़ें इंपूट डिवाइस क्या होती है तो इन पोटी रच इपुटॉट को हूँ कोंप्यूटर के अंदर एंटर करते हो ठीक है एंटर के बाद डेटा कहां पर जाता है किसी एक स्टोरेज में चला जाता है ठीक है वहां से आपका डेटा क्या हो जाता है आपका डेटा वहां से प्रोसेस होता है तो यह डेटा प्रोसेस कहां पर होता है मुझे कमेंट बास कर तो यूजर के बिना कंप्यूटर क्या करेगा और कंप्यूटर यूजर के बिना क्या करेगा इन दोनों के बीच में एक ब्रिज का काम करती है हमारी इन पूट डिवाइसिज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करती है इन दोनों के बीच में आकर एक लिंक सा बना देती है एक लिंक यहां पर बना देता है तो से फ़ले हमने आप मालो के कीबोड है खाली कीबोड का आप क्या करोगे और आपके पास कंप्यूटर है खाली निक बना दिया यह विंक है लिंक बनाने का काम हमारा और इन पूट डिवाइसे करती है और यह डिवाइस होती है डीवन और इंफॉम्य को कम्प्यूटर की सुम आपकर पर कोशाता हूं हां जी इसमें एक option है चलिए अब मैं एक चीज़ यहां पर समझाने के आपको कोशिश करूँगा ठीक है यह मेरे पास एक computer है ठीक है इसको हम बोल देते हैं यह computer ठीक और यह हमारे पास एक user है ठीक यहां पर एक हमारे पास यूजर है अब यह यूजर जानता है कौनसी लेंग्वेज इंग्लिश लेंग्वेज फॉर एक ठीक है यह यह computer है यह जानता है खाली binary language कौनसी लेंग्वेज जानता है यह जानता है खाली binary language अब यह यूजर यह जानता है इंग्लिश लेंग्वेज यह computer उसने किसी डेटा को यहां पर एंटर करना है कम्प्यूटर केंदर के अंदर तो कैसे करेगा कोई इसकी पास तो कोई चीज होगी तो उस चीज को हम बोलते हैं इन्पुट डिवाइस ठीक है अब यह ट्रांसलेशन का काम भी करती है ठीक है यह human readable form में यहाँ पर data डालेगा और इन्पुट डिवाइस इसको तो यहाँ पर क्या करेगी यह input डिवाइस इसको करेगी ठीक है ठीक है ठाओनेर लेंग्वेज सकता है ठीक है यह यह एक प्रॉसेस होता है जो कि आपको याद रखना है चलिए अब हम देखते हैं फर्स्ट हमारे पास input device है that is keyboard ठीक है तो आपने स्क्रीन पर भी देखा होगा की keyboard होता कैसा एक पर आपको चले keyboard के दर्शन यहां पर करा लेता हूं तो गाइस यह होता है हमारे पास यहां पर keyboard यह escape की यह f1 से लेकर f12 तक होती है गाइस हमारी यह जो आपको याद रखना है यह होती है हमारी functional की इनको क्या बोलते है functional की ठीक है और मैंने आपसे एक question discuss किया था control अल्ट फिक यह हमारा होता है control का button यह होता है हमारा अल्ट का बटन ठीक है और यह हमारा क्या होता है यह हमारी कौनशी की होती है जानेगा देखे अगर अब अब क्याप अपने नहीं रखा या अगर आप यहां पर press करो तो shortcut में यहां पर तब जाएगा अगर आप control दबा के रखोगे और यहां पर ए दबाओगे ठीक है इससे क्या होगा control-a से क्या होगा सारा select हो जाएगा अब shift जो की है यहां पर control-alt और shift को भी आप यहां पर add कर लिजे control-alt shift क्या काम करेंगी इससे हमारा क्या होगा जैसे ही आप shift और एक e को साथ में यहां पर प्रेस करोगे तो आपका किस्मिया जाएगा capital word में तो यहां पर इसने क्या किया इसको छोटे को modify में कर दिया ठीक है इसलिए हम इनको modifier keys कहते हैं पर जान लेते हैं keyboard keyboard जो है सबसे मुकामन और popular input device हम मानी जाती है इसी से हम जो भी data होता है अपने computer में enter करते हैं सबसे important है जो भी data computer में डालना होता है वह हम computer के जरिये ही डालते है ट्रडिशनल टाइज में टाइपर यहां पर इस्तमाल करे जाते थे तो keyboard has a layout similar to that of the typewriter बड़ समेडिशनल कीज और present that have additional function तो यहां पर जो keyboard का जो layout है वो similar typewriter की तरह देखने को मिलता है लेकिन इसमें कुछ additional keys है जो हमें कहां पर देखने को मिलती है अपने keyboard में देखने को मि है मिलते हैं आगे इसमें कुछ typing होती है यहां पर साथ-साथ में आपको दिखाता भी चलूँंगा typing की कोन्षी होती है इसा है क्वर्टी कीज की वोड़ कि यां बोलते हैं कवर्टी कीज इसे बोलते हैं थो यहां पर जो भी यहां पर ऐस लेकर जड़ तक की देखने को को मिलती है इन्हें हम बोलते हैं इन्हें हम बोलते हैं टाइपिंग की जो यहां पर आपके पास होती है इन्हें हम बोलते हैं जो यहां पर आप देखने को मिलते हैं यह होती हैं हमारी कौन सी की याद रखेगा इंपॉर्टेंट है आपके एक्जाम में पूछा भी जा सकता ह इन्हें हम बोलते हैं numerical keys तो अब यह है हाँ पर numeric keyboard से क्या काम करते हैं या आपने cursor की moment को up and down करना होता है तो वहां से भी आप numeric keyboard का यूज कर सकते हो यहां पर स्तारां keys होती है आप यहां पर देखने को मिलती है आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर एंटर करोगे शिफ्ट गैप्स लाख नंबर लाख स्पेस बार टैब अब इन सारों के function आपको बताता हूं यहां पर अभी देखे हमने यहां पर देखा टैब की से क्या होगा जैसे अगर आप कोई काम बढ़ रहे हो अगर आप यहां पर कुछ लिख रहे हो उसको थोटा सा जादा आके लिना टाब की प्रेस करेंगे आप दूसरे प्वाइंट में चले जाएंगे अगर आप कोई चीज लिख रहे हो अगर आपको स्पेस देना है तो आप एंटर फ्रिकर करोगे ठीक है शिफ्ट के बारे में दवा दिया तो बैक स्पेस का अपना काम होता बैक जा सकते हो फिरिंट सक् तो यह कुछ हमारे पास की होती है जो कि जिनके बारे में आपको उट से जानकारी होनी चाहिए इसके बाद हमारे कुछ कुछ की की जो 12 function की मैंने स्टार्टिंग में को कहा कि जो आपके keyboard होता है ठीक है जो आपके keyboard के जो आपका करसर है उसको चलाने के लिए भी control कीज कर जा सकता है स्क्रीन को control करने के लिए भी control कीज कर जाता है इसमें यहाँ पर four direction arrow की होती है control के से आपका home screen हो गया and secret insert delete page up page down control alternate and escape फिर से इनको भी आपको दिखा देता हूं गाइस तो यह जो मैंने आपसे बात की प्रिंट स्क्रीन स्क्रॉल ला करना हो इंसर्ट करना हो पेज आप जाउन करना हो ठीक है यहाँ पर कर्सर कंट्रोल डिवाइज आपके कर्सर को कंट्रोल करता है जैसे कि आपको दिखाऊंगो यह देखे इस इसका साइज होता है आपके हथीली में असानी से फिट हो सकता है इसके बीच में यहाँ पर देखने को मिलता है इस टिक यहाँ पर दिखा दिया लवर श्परिकल बाल मूज इन शॉक्त यहाँ पर दिखा दिया ओके जाइस्टिक इसके दो बटन होते हैं एक लेफ्ट क्लिक और एक राइट क्लिक इसमें होता है इसके बीच में एक स्कूल बार होता है जो कि मैंने आपको दिखा दिखा पर धिया आप यहाँ पर एक इसका यहाँ पर यहाँ पर यह लेफ्ट बटन होता है यह किसका इहां पर यह राइट बटन होता है बीच में इसका रहता है वारेफ्ट होड बार इससे आप स्क्रॉल कर सकते हो पर नीचे ठीक है माउस is only used to control the position of a cursor सिर्फ माउस का इतना ही का बन आपको कर सक्ट्री पर गांट करें तो मैंने पहले बता रहें तो यह उप्मप करने यहां पर दिखा तियों ठीक है है यह होती है हमारे पास जौई इस पहले सा पढ़ते हैं ज्श सांपल यह तरह ही जॉप्ज्еся extends इम्हें चने रिपार। इसके अपर एंड में आपको यह बाल देखने को मिलेंगे यहां पर इसके यह बाल देखने को मिलेंगे जॉइस्टिक के इसको आप चारुन डिरेक्शन में यहां पर गुमा सकते हो इसके बाद होता है हमारे पास एक लाइट पेन आप यहां पर देख सकते हैं इसे कहते हैं इसका फंक्शन क्या होता है लाइट पेन इसके अंदर एक इसकी स्माल ट्यूब लगी होती है इसमें एक ओप्टिकल सिस्टम लगा होता है इसटिस्प्लेज्ट मेन्यू आइटम और ड्रॉप पिक्चर आनदा मौनिटर सेख्रीं ठीट तो डिस्प्लेज्ट मेन्यू आइटम को स्लेक्ट करने भी स्को उउसको उप्र करनी हो उसके लिए इसको यूज में लाया जाता है जब आप लाइट पेंट टिप होगी यहां पर दिख रहा है आपको ठीक है यह वाला यह टिप जो है अगर आप मॉनिटर स्क्रीन पर रखते हो अगर आप पैन के बटन को प्रेस करते हो इस फोटो सेल सेंसिंग एलिमेंट डिटेक्ट दा स्क्रीन लोकेशन और सेंड दा कॉ तो इसकी जैसे ही अगर आप मालो कि यहांपर आपसे आपके एक साफ के प्रेस करते हैं क्याहरा तो trackball are used mostly in notebook or laptop computer से trackball को सिर्फ notebook जो होती है या आपका laptop computer वहां पर trackball को उज़कर जाता है यह कुछ तुस्वीर है यहां पर trackball की जो आपको आपके जहन में होनी चाहिए कि यह trackball होता क्या है तो आपकी स्क्रीन पर एक कर्सर की तरह यहां पर शो होता है यह आदा नीचे घुजा होता है इससे जो यह प्लेट टाइप की एक चीज़ है इसके इसके नदर इंसर्ट होता है और आदा यह बाल ओपर की तरफ होता है ठीक है trackball requires less space than the mouse यह बहुत ही चोटा होता है इसको जो आपका mouse रहता है उससे कम space की इसको जरूरत होती है जैसे अगर आपको अपने mouse को complete तरिके से गुमाते हो आपको यहां जैसे अगर आपको चीज़ गुमानी तो mouse को आप यहां यहां उपर की तरफ गुमाना गुमाना पड़ता है लेकिन ट्रैक बाल में ऐसा नहीं है ट्रैक बाल के उपर चोटा सा बॉल है आप उसी को अपनी फिंगर टिक्स अपनी फिंगर टिप से यहां वाँ उसको स्क्रॉल कर सकते हो ओके तो ट्रैक बाल केन कम इन वेरिस शेप के बहुत ही अलाग अलाग शेप्स में अपने अपनी शेप में यह ट्रैक बाल यहां पर मार्कट में आता है उसके बार नेक्स्ट हमारा इंपूट डवाइस इस सकेनर एक इनपूट डवाइस है विच वोक्स आन शीमिलर प्रिंसिपल आप फोटो कापी मशीन ठीक है जैसे आपकी फोटो कापी मशीन है उसी तर सकतर प्टो करते हो अगर आपके पास यह तभी इस्तमाल यहां पर होता है जब आपके पास paper की उपर को information आपने कोई चीज लिखी हुई है अर् उस चीज को आपने अपनी computer की hard disk के अंदर डालना है ठीकै और उसको आपने hard disk की अंदर transfer करना है उस में कोई manipulation करनी है कोई करता है उसके बाद उनको digital form में यहां पर convert कर जाता है ठीक है और जो हमारी hard disk है वहां पर जाके बाद उनको store किया जाता है इस images can be edited before they are printed और हम फिर उसके बाद उन images को जो हमने वहां पर image convert करी है digital form में उनको हम बाद में guys edit भी कर सकते हैं ओके यह काम होता है हमारा scanner का तो एक पर आपको scanner के दर्शन भी करवा देते हैं इस scanner ठीक है यहां पर आपका page रखा जाता है ठीक है बाद में यह scan करता है scan करने के बाद चला जाता है वह computer की hard disk में और वहां से जो user होता है user इसको कर सकता है user इसको modify भी कर सकता है इसको add it भी कर सकता है ठीक है अपने एकार्डिंग जो भी उसने इसको करना होगा जो भी यहां पर photo होगी या कोई या कोई मालो की कोई भी चीज लिखी हुई हो सकती है उसको यहां पर काम उसको manipulate कर सकता है अगर करना चाहे तो now next input device is here touch screen touch screen अपने देखिए आप सबके पास mobile है यहां पर touch screen भी होगी exactly होगी ठीक है किसी के पास टीपे डाले mobile थी नहीं आज के जमने नहीं होगा ठीक है touch screen होता गया एक electronic visual display है ठीक that the user can control through simple or multi-touch gestures by touching the screen with a special stylus pen and one or more fingers एक हमारा पास stylus pen होता है ठीक है जो pen आपके किसके उपर जो आपके pen touch screen के उपर काम करता है जिससे के मैं अपनी जो वीडियो बनाता हूं mobile पर तो मैं stylus pen का ही गाई यहां पर तो यहां पर यहां पर मैं stylus pen के यूज नहीं कर रहा हूं ठीक है अभी pen tab के यूज कर रहा हूं तो यहां पर क्या है यह stylus pen की तरह उसके ओपर लिखा जाता है अपनी finger से तो ताइच से पर समझ के होंगे सारे यहां सम्सक्रिन यूज ए और और शॉटिट ग्लाउज तो किसी ताइच स्क्रीन में आपको स्पेशल ग्लाउज दहने पड़ते हैं तो कहीं पर आप अपनी सिंपल स्टाइल से भी उस पर लिख सकते हो ओके दियूज़ कें आपने ट्यक्स करना है ऐपने ट्च साइज को जूम करना है यहां पर उसक्रिन पर कर सकता है ठीक है जैसे आप यहां पर देख रहे होंगे इस तैच शक्रीन और इस यहां पर यहां थे अपने अक्वी पाल जो कर रहा है काम कर रहा है नेक्स वन इस डिजिताइजर डिजिताइजर की इमेज में आपको यहां पर दिखा तो इस डिजिताइजर ओके पांक क्या है यह देखिए digitizer एक हमारे पास input device होती है which convert analog signal from the television camera into a string of binary digit that can be stored into a computer digitizer भी हमारे पास input device होती है जो convert करती है analog signal को जो आपका television camera होता है उससे analog signal को यहाँ पर convert करेगी इसको binary digit की strings में यहाँ पर डालेगी उसके बाद वो computer में जाकर store होता है इसके एक ही question यहाँ पर बन सकता है output device है दूसरा question बन सकता है यह काम क्या करती है यह काम क्या करती है यह analog analog information को क्या करती है इसको digital form में convert करने का काम करता है digitizer करता है digitizer को हम क्या बोलते tablets tablet या graphics tablet के नाम से भी से जाना जाता है it can be used by the computer to create a picture of whatever the camera had been pointed at ठीक है इसको computer के जरीए use के जाता है अगर कोई picture create करने होगे किसी नगर कहीं पर क्यामरा लगा के रखा है ठीक है उसके बाद computer में जो इमेज आ रही है इसको point out करेगा कौन digitizer उस पर काम कौन करेगा computer ओके this was all about digitizer अब है हमारे पास यहां पर MICR ओके इसकी फुल फॉर्म पूसी जाती है आपको तो फुल फॉर्म में रखनी है आपने magnetic ink card reader तो पढ़ाने से पहले एक बार image दिखाना में जुरूरी समुझता हूं this is your MICR ओके देख लिया कहीं पर देखा होगा आपने चलिए कमेंट करके बदाएगा कहा पर आपको देखने को मिलती है लार्ज नमबर आप चेक्स और प्रॉसेस्ट एवरी डे एम माई सियार सफ यहां पर आते हैं तो MICR कोड एक लगा होता है इसको तरह यह उन चेक्स को पढ़ा जाता है a special type of ink that contains particles of magnetic material एक ऐसी special type की ink होती है जिसमें particles होते है magnetic materials के पाए जाते हैं ठीक है जिसको सिर्फ यहां पर machine ही पढ़ सकती है is used to read the code number जो code number होता है और check number होता है उसको पढ़ा जाता है जो के banks के द्वारा check दे जाते हैं उन पर क्या होता है print होता है this reading process is called magnetic ink character recognition ठीक है अब यहां पर आपने देख लिया तो इस process को बोलते हैं magnetic ink character recognition M-I-C-R जो main advantage होता है M-I-C-R का वो होता है कि बहुत accurate होता है और यह reading बहुत fast होती इसके जरीए ठीक है this is your M-I-C-R पता लग गया होगा तो next है हमारे पास input device that is optical character reader O-C-R ठीक है इसमें खास करके इसकी पुछ आती है तो आपको बता होना चाहिए कि यह है क्या this is your input device optical character reader O-C-R एक input device से ठीक है चलिए इसको इपर image दिखा देता हूं यह है आपका यहां पर O-C-R ठीक है this is your O-C-R रोल क्या होता है O-C-R का text को क्या करना है scan करना है ठीक है character by character text को scan करता है और उसके बाग उनको machine readable code में बना देता है और उस text को system पे store कर देता है यह काम होता है O-C-R का O-C-R यहां पे अगर electricity bills जब यहां पे prepare करने होते इंशुरेंस प्रीमिम बनाना होता है telephone bills प्रिपेर करने होते उस वकत आपका यहां पर O-C-R को इस्तिमाल में लाया जाता है ठीक है चलिए O-C-R भी हमारा हो गया तो हम बात करते हैं O-M-R की ठीक है optical mark recognition तो किसी बच्चे ने स्टार्टिंग में कमेंट के अतर हमारा paper O-M-R based होगा या CBT based होगा तो आपका O-M-R based होगा यह वही O-M-R है तो O-M-R ठीक है O-M-R means optical mark recognition यह भी हमारी एक input device होती है optical mark इसको हम optical mark reading या O-M-R भी इसको optical mark reading भी बोलते हैं यह रखेगा ठीक है यह process होता है capturing human mark data from document form such as service and test इसे की आपका paper होगा ठीक है एक दो तीन चार चार में से आपने एक गोले को भरना होता है ठीक है चार में से आपने एक circle को fill करना होता है ठीक चार में से circle को fill करना होता है तो उसके बाद इन paper को आपके O-M-R के अंदर डाला जाता है ठीक है optical mark reader के अंदर डाला जाता है तो वहाँ पर जो भी ठीक यहां से डाला जाता है इस सेड़ा निकलता है इसमें सिस्टेम होता है कितनी पूशन आपके ठीक है वह पहले ही सिस्टम करा होता है आपके मार्क्स पता लग जाते हैं तो आपर आपर स्मार्ट कार्ड दिवाइस होते है एक क्रडिट कार्ड की तरह होती है इसमें एक इलेक्ट्रोनिक मेमरी इसमें पाई जाते है और फॉसिबल एंड इसमें Imbanded Integrated Circuit भी होता है, इसमें Imbanded Integrated Circuit भी होता है, तो कॉशन यहाँ से आपके लिए बन जाता है, मैंने आपको पढ़ाया था कि Integrated Circuit आपको बताना है कि कौन सी जेनरेशन में Integrated Circuit कंप्यूटर में लाए गए थे, कॉशन है, अंसर कर देना, Smart Cards containing an इसमें एक IC लगे रहती है जिसे हम बोलते हैं Integrated Circuits Card के नाम से भी Smart Cards को जाना जाता है क्योंकि इसमें Integrated Cards लगे रहते हैं ठीक है Smart Cards are used for a variety of purposes बहुत सारे purposes के लिए Smart Card का यूज करा जाता है Storing of Patients Medical Regards Patient के अगरे Medical Regards को स्टोर करना है आप स्मार्ट कार्ट का यूज करोगे Storing Digital Cash ठीक है Digital Cash को प्रिस्टोर करना होगा उसके लिए Generating Networks ID Similar to a token टोकन के तरह होती है अगर आपको Network ID यहां पर बनानी है उसके लिए भी Smart Card का यूज होता है तो यूज स्मार्ट कार्ट इधर तूपल Information from it and to add data to it एक छोटी सी डिवाइस होती है जिसमें आपने अपने Smart Card को डालना होता है ठीक है उसके अगर कोई Information निकालनी होगी या उसमें कोई Information डालनी होगी तो आप वहाँ पर Smart Card Reader का यूज कर सकते हो ठीक है चलिए अब हम देखते हैं Next One Bar Code Reader तो Bar Code Reader भी हमारी एक इन्पुट डिवाइस है बार कोड डिवाइस इस डिवाइस इस डिजिटल बार कोड़ डेटा डेटा इन फॉर्म प्लाइट और डार्क लाइन आपने यहां पर यह देखा हो ठीक है यह बार कोड हमारा डिडर होता है ठीक आप जब कहीं shopping करने जाते हैं बड़े-बड़े malls में आपने वहाँ इस चीज़ को देखा होगा ठीक है जो आपकी billing करता है तो इस चीज़ को अपने हाथ में लेता हो जो आपने चीज़ समान लिया होता है ठीक है अब देखे बार कोट के जरीह उनको पता रगता है कि इसकी प्राइस कीतनी है ठीक उसमें सारे चीजे सेट करी होती है तो कि नमबर क्या है उसचीज का उसको करता है अल्फा निमेरिक वैल्यूज में जिसके साथ आपको बार कोड डिटर कनेक्ट होता है इतने यह रखना है कि यह क्या है यह हमारे पास इनपुट डिवाइस है उसके बद होता है हमारे पास माइक्रोफोन तो माइक्रोफोन के इमेज यहां पर दिखा दूँ गाने का शोकीन को ने अन्हें देख लिए होगी ठीक है चलिए माइक्रोफोन होता कि एकॉस्टिक टू अलेक्रिक ट्रांस जूसर होता है इसे हम सेंसर बहुत कहते हैं जो आपकी सौंड होती है उसको एक अलेक्रिकल सीगनल में कनवर्ट कर देता है माइक्रोफोन आर यूज इन मैनी अप्लिकेशन जशे आपके टेलीफोन माइक्रोफोन होते हैं हेरिंग एड्स जो होती है वहां पर माइक्रोफोन की उज़ता है पब्लीक ए एक वीडियो कैमरा होता है एक एक वीडियो कैमरा होता है लिए टाइम गाल कोलिते हैं अगरा उसका को नेट्वोन में आपको वहां पर दिखायें मेरे में आपकी इमेजको शो करेगा क्या अब सब्सक्र आपके इप क्या स्ैव्आ कि यरा सकते है इसको देख सकते हैं या उसको दूसरे नृट्वोक पर बेज सकते हैं सिस्टम के थूँए इंटरनेट के थूँए अपनी एमेल अटाचमेंट एज बनाके अगर आपनी एटाचमेंट बनाके दूसरों को बेज सकते हो वेडियो केमरा की तरह होती है जो आपकी इमेज को रियल ताइम में यहाँ पर शो करती है अनलाइक एन आई-पी कैमरा विच कुनेक्ट्स यूजिंग एथरनेट और वाइफाई वैब केम यहां पर एक आई-पी कैमरा की तरह नहीं होता है ठीक है वैब केम को आप जर्नली यूएसबी केबल से कनेक्ट कर सकते हो या कोई भी केबल होगी वहां से आप उसको अपने सिस्टम कर सकते हो विल्ट वाइब केम केम तो आप सब आज की कुशन का भरसड़ के यहां पर बनेंगे तो आज के इसी से लिये हुए हैं ठीक है क्या दे आगे पीछे के कोश्चन थे तो आज कॉस्चन जो है इसे टॉपिक है तो प्रिंटर आपको बताना है कि प्रिंटर किस्त किसम की और आउट्पुट डिवाइस है अभी तक आप देखें अभी तक आज हमने क्या पड़ा आज हमने पड़ा इंपूट तो कहीं आपको इंपूट डिवाइस में आपको प्रिंटर देखने को मिला नहीं मिला तो गई सिंपल आंसर होगा इसको इस इस नौट इन इंपूट आउट्पुट डिवाइस तो गभी गभी कोशन आपको उल्टे पूल्टे भी पूछे जाते हैं देने माप दा कंप्यूटर के ब्रेंड का नाम क्या यह कोशन में बढ़ा चुका हूं मॉनिटर हाडवेर सीप्यू या बाइट ठीक इस कोशन का अंसर जल्दी से कोशन का आशन नंबर एटेट सीपियू के हमने दो पाट देखे थे ऐक क्या होता हैं half arm ठीक इस जरीए क्या काम दाए हैं ? थि इस question को जो answer है it is option number a आप यहां से अपने data को देख सकते हैं data को print कर सकते हैं ठीक है तो next question है हमारे पास most common method जो है data को enter करने का या और जो text को enter करने का numerical data को enter करने का computer system में तो keyboard से scanner से करते है printer से plotter से तो guys easy question है इसे हम data जो है कोई भी एंटर करना होगा चाहिए अपने numerical data करना होगा या text का data करना होगा उसे हम keyboard के जरिए ही अपने system में क्या करते हैं एंटर करते हैं ठीक है next question है मारे पर following groups consist of only input devices यहां पर आपको input devices कौन सी देखने को मिल रहे हैं जल्दी से comment करेंगा इस question की आंसर को aller do state er modewart चरफ्टर मौस कीबोर्ड मौनीटर मौस मौनीटर मौस कीबोर्ट प्रिंटर मौस कीबोर्ड मौस कीबोर्ड एप मौस रאשे मौस कीबोर्ड स्केंणर यहां पर यहां पर आपको दिख रहरे हैं अभी हमने यहां पर input devices पड़ी Japanese पढ़िए तो कहीं आपने वांपे monitor देखा नहीं देखा printer देखा नहीं देखा नहीं देखा लिए अपने बस लास्ट वाले options को देखना है यह तिन जीज़े कहीं को नहीं मिले तो गाइस option D is your right answer Okay option D is your right answer so guys this was all about today's video and I hope you have enjoyed the video अच्छी लगी वीडियो को तो like कीजिए नहीं लगी है वीडियो अच्छी तो dislike कीजिए लेकिन dislike करने वाले यह जरूब दाएंगे क्यों क्या comment कीजिए आपको वीडियो कैसी लगी शेयर कीजिए दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी वीडियो के लिए तो बाकी लेक्चर भी आपके लिए आजाने वाले हैं तो stay tuned with us ओके थैंक यू बड़ ब्लेस यू आल जैहिं